नमस्कार आज दिनांक उन्तीस ग्यारा दो हजर चोवीस दिन शुकरवार केड़ी चोधरी आनार मंडी पुना के तरपशे में तानाजी चोधरी सभी किसान भाई को मेरा नमस्कार बजर की सत्यस्तिती में सभी किसान भाई को मैं बजर की हलचल बताता हूँ क्योंकि अभी महारष्ट में माल कम होने लगा है और जो बगीचे है और अच्छे है अच्छे रेट में जा रहे लेकिन मेडियम माल भी है वो भी अच्छे रेट में बिख्री हो रहे है लेकिन अभ लोगों को भी रेट समझो सही मिल रहा है लेकिन आगे जाके थंड जब बढ़ रहा है और दक्षिन भारत में जब बारिश का महौल दिख रहा है तो इसे थोड़ा सा बजार में गिरावट का महौल अगर सामने आता है तो अभी माल निकालना जरूरी है क्योंकि राजस्तान और गुजराथ 21 साथ दोनों तरफ माल निकल रहे क्योंकि राजस्तान में तो माल पहले निकल रहे लेकिन हलके निकल रहे काला टिपकी वाला या जो भी है अच्छे माल वारिश की एसाब से पहले माल खराब हो गए लेकिन 15-20 डिशमबर के बाद उदर माल ज्यादा अच् नहीं दिख रहे लेकिन राजस्तान में आगे 20-25 डिशमबर के आगे समझो माल सही है लेकिन जाने वारी में माल उदर और अच्छे निकलेंगे लेकिन अभी पहले मेले कुछ एरे में भी अच्छे माल है लेकिन ग्रहक एक 5-10 दिन में वहां राजस्तान में जाने की कोशि जरो करेगा और हमारी मंडिया भी उसी समय चालू हो जाएगी तो मेरी बिंती है कि राजिस्तान करनाड़क हो यांद्रा हो उदर के किसानों ने अभी माल निकालना जरूरी है और महारश्ट में भी जो भी करनाड़क बॉंडरी पे माल जो है वो भी अगर तुरन निकालने की कोशिश करेंगे तो अच्छे माल को अच्छे रिट मिलने की संभावना है क्योंकि ये साल महारश्ट में भार से माल आ गये थे उसमें अंद्रा था करनाड़क था लेकिन गुजरात और राजिस्तान के तो माल महारश्ट में आती नहीं गुजरात और राजिस्तान में तो जगे पे स्पानिक लेवल पे मंडिया है लेकिन अंद्रा और करनड़क में मंडिया ज्यादा नहीं होने से माल महारष्ट में आया था या जगे पे माल बिक्री होते समय लोगों की बहुत हलत खराब हो गई थी कि ग्रहाक लोगों ने अभी भी वहां से माल आ रहे और जो भी माल बच बचे है और लगों का माल जगे पे कम विख्री में कम रेट में मांग रहा है तो मैं सभी किसान भाई को बोलूंगा कि अगर कम रेट मांग रहा है तो आप खुले आईए यहां की मड़ी के हलचाल देखिये और फिर जगे पे देना है यहां तक लाना है तो आप सोचे क्योंकि ठंड के महुल में माल खराब नहीं हो जाएगा तिन तिसरे दिन बैगा नहीं को दिलासा देता हूँ क्योंकि वहा मंडियां चालू नहीं होती तो जो आच्छे माल है वो माल कम रेटमी जाते हैं फहले पहले हलके माल जरूर पहले हरता है वहां के घ्राब को जो पसंत होता है हलके माल तो हलके माल की पसंती की सबसे वावी करें भी रहेगी लेकिन ये दो महिना जो पिछले साल या उससे आगे जो रेट मिले थे ये रेट मिलने की ज़्यादा संबावना नहीं है क्योंकि ये साल हर एक स्टेट में एकी साथ माल आया है महारष्ट में म माल बदने हो जाएगा माल चालो ही रहेगा लेकिन माल घadow घटेगा लेकिन राजिस्तान गिजरात जब एक साथ आता है थो थोड़ा सा effect नकी हो जाता है लेकिन अच्छे माल का अच्छा cheapest मिलने की संभवना जरूर रहे लेकिन उसको भी रेट हिसाब से रहेगा इसलिए जादा तर किसा नोनिया अभी माल जैसे ही तैयार होता है पकता है मंडी में लाना मंडी में बिक्री करना पसंद करना जुरुई है या जगे पे भी अगर अच्छे रेट में घ्राक मानते तो देना जुरुई है पिछले साल नोहेंबर में ज्यादा माल राजिस्तान में पक गया था मंडी में चालू हुई थी और उसका असर नोहेंबर का माल का डिशेंबर में हुआ था लेकिन ये साल ऐसा नहीं एक महिना सिजन लेट है लेकिन डिशेंबर में थोड़ा-थोड़ा माल चालू हुआ तो जल्दी न जैसे ही आपके माल तयार है, माल निकालना जरूरी है, और सब एक साथ माल आते हैं, तो उसके इसाब से थोड़ा सा रेट कम जादा होई जाएगा, लेकिन जो मजबुत माल है, कड़क माल है, उसी दर्मयान हम माल तोड़ेंगे, तो मंडिया दुरदुल की कवर कर सकते हैं, लेकिन माल और हो जाता है, तो गहाँग लोग वो माल को पसंती नहीं देते हैं, इसलिए अभी 2000-3000 किलो मेटर पे माल पहुंसता है, 2000 किलो मेटर पे, तो 4-4-5-5-5 दिन की सफर में माल खराब ना हो, इसी इसाब से गहाँग भी सुचता है, आप भी सुचता है, आप भी पूरा सरसकट देरे की सबसे ही आप सवधा करना है क्यूंकि सभी तरब यही किसान रहते यही व्यापरी रहते तो मंडियों में जूरोशले की हिरो बिखता है और अच्छे रेट मिलता है तो मंडियों में जाके आप देखना चाहिए तो हमारी मंडि समझो महाराष्ट में तो तीन जगे है नाशिक में है इंदापुर में और पुना में लेकिन गुजराजस्तान में हमारा जिवाना में मंडियों है जल्दी ही चालो हो रही है और गुजरात में भी कच्छ भुज में वहां मंडियों है वहां भी हम जल्दी ही ये साल चालू करने वाले और इसी हसाब से हमारे सभी स्टेट के किसान भायों को केडी छोदरी एक अनार मंडी अपनी मंडी लगती है और लोक हमें पसंद करते हैं क्यूंकि हम एक किसान के वीटे की है से आपकी सेवा में हजिर होते हैं और आप रहा देखते कि कब केडी चोदरी की मंडी चलो हो जाएगी मैं बोलता हूँ दोनों जगे ब्याभी जल्दी से जल्दी मंडी अपनी राजिस्तान और गुजरात में चलो हो जाएगी आप तयार रही है हम व्यापरी लेके आएंगे और आपके रेट का अच्छे से अच्छे दा मिलने की हम कोशिश करेंगे धन्यवाद